Assalam u alaikum everyone, welcome back to my channel all in one education. तो आज हम अपना कंटिन्यू करेंगे Financial Accounting. लास्ट वीडियो में हमने 3.1 सॉल्व किया था, आज हम सॉल्व करेंगे 3.3 जो कि बेसिकली रिकॉर्ड द ट्रांजैक्शन वाला क्वेश्चन है। ये क्वेश्चंस आपके बुक के पीछे भी आंसर्स इसके गिवन हैं। आपके बुक के पीछे जो आप आंसर्स गिवन है वो टी अकाउंट्स के फॉर्म में गिवन है, यानी कि वहाँ पे जो ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड की हुई हैं वो लेजर्स अकाउंट्स में रिकॉर्ड की हुई हैं, जिसमें से आप क्लोजिंग वगैरह निकालते थे। तो मैंने आपको एक दूसरा मेथड भी बताया था जो कि आपका ये वाला जो मैंने आपको सामने स्क्रीन पे दिख रहा होगा, Debit Credit और अकाउंट टाइटल वाला मेथड, जो कि आपका आगे आएगा। तो मैंने सोचा कि जब टी अकाउंट्स का answer आपके बुक के पीछे दिया हुआ है तो मैं इसको थोड़ा अलग वे में सॉल्व कर देता हूँ 3.3 का, ताकि आपके पास दोनों टाइप के क्वेश्चंस, एक क्वेश्चन के दोनों टाइप के आंसर्स आ जाएँ। फिर आपको जो आसान लगे आप वो मेथड अडॉप्ट कर सकते हैं। ये मेथड से मैं आपको पिछले कुछ सवाल करा चुका हूँ, जैसे कि 3.1 वगैरह पीछे हम कर चुके हैं। 3.1 नहीं, कोई और सा क्वेश्चन था Chapter 2 का, वो भी हमने इसी तरह सॉल्व किया था। तो चलिए देखते हैं three point one, 3.3 कैसे सॉल्व होता है। You are to write up the following in the books. 2018, 2008 जुलाई के महीने की ये सारी ट्रांजेक्शन्स हैं। डेट मैंने ऑलरेडी सब जगह डाल दी है। हमें सिर्फ ट्रांजेक्शन्स को पढ़ के और उसमें बताना है कि क्या Debit क्या Credit हो रहा है और उसकी एक एक डिस्क्रिप्शन देनी है। तो सबसे पहले 1 जुलाई से स्टार्ट करते हैं। Starting in business with 750 pound cash. तो इन्होंने सबसे पहले जो कि हमारी ट्रांजेक्शन होती है वो इसमें ये होता है कि हमने जो बिजनेस स्टार्ट किया है वो किस तरह की है। तो इसमें अभी बता रहे हैं 750 पाउंड कैश के ज़रिए हमने बिजनेस स्टार्ट किया। तो सबसे पहले हमारे पास कैश यहाँ पे इंक्रीज़ हुआ है, यानी कि Debit हुआ है। तो 750 यहाँ पे कैश Debit हुआ है। जो मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले हम वो लिखते हैं जो, जो ट्रांजेक्शन, जो अमाउंट Debit हो रही होती है सबसे पहले वो रिकॉर्ड करते हैं। और यहाँ पे कैपिटल जो है हमारा Credit हो रहा है, बिकॉज यहाँ पे कैपिटल इंक्रीज़ हुआ है और कैपिटल जब भी इंक्रीज़ होता है वो Credit में आता है। देखें, मैंने आपको बताया था कि पहले लाइन में आपका Debit आएगा, दूसरे लाइन में आपका Credit आएगा और तीसरी लाइन में आपको डिस्क्रिप्शन बतानी होती है कि आपने जो ऊपर ट्रांजैक्शन लिखी है अकाउंट टाइटल्स में वो किस चीज़ की ट्रांजैक्शन है, ताकि अगर कोई बंदा ट्रांजैक्शन नहीं पढ़ रहा, अगर वो डिस्क्रिप्शन पढ़े तो उसको समझ आ जाए कि ऊपर ट्रांजैक्शन किस चीज़ की गिवन है। अब जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है to record the capital of company, यानी कि वो समझ जाएगा कि मैंने यहाँ पे कंपनी का कैपिटल की जो वैल्यू है वो रिकॉर्ड की है। तो डिस्क्रिप्शन आप दें, बहुत अच्छी बात होती है। आपको जो अगर आप एग्ज़ाम में अगर आपके सवाल आए तो आपको अच्छे मार्क्स भी मिलेंगे, क्योंकि ये Financial accounting में ये एक अच्छी चीज़ मानी जाती है डिस्क्रिप्शन देना। आप बहुत सी जगहों पे देखेंगे general entries वगैरह तो आपको ये नज़र आएंगी डिस्क्रिप्शन लिखी हुई। तो थर्ड जुलाई पे आते हैं bought goods for cash one ten pound. तो वन टेन पाउंड्स की इन्होंने कुछ गुड्स बाय बाय किए हैं, यानी कि परचेज़ किया है। तो परचेज जब भी होता है तो हमारे पास डेबिटिंग Debit में आता है परचेज गुड्स, और हमने कैश के ज़रिए लिया है तो हमने उसके ज़रिए उसके बदले में कैश पे किया है, तो हमारे पास कैश का कैश जो है हमारे पास से गया है, तो हम उसको Credit साइड पे लिख लेंगे। वन टेन इनकी वैल्यू मैं लिख लेता हूँ और मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ, to record the transaction of goods bought, to record the transaction of goods bought. उसके बाद आ जाते हैं सेवेंथ ऑफ जुलाई को bought goods on credit three twenty pound from F Hurd. तो इन्होंने और थोड़े से परचेज़ किए हैं गुड्स, लेकिन इस बार इन्होंने कुछ कैश बैंक वगैरह चेक वगैरह के ज़रिए नहीं लिए हैं, इस बार इन्होंने Credit पे लिए, यानी कि कर्ज़ उठाया है, कर्ज़ पे इन्होंने कुछ माल लिया है, अभी वो पैसे इन्होंने नहीं दिए हैं। तो सबसे पहले तो Debit में हमारा वही परचेज़ आ जाएगा, नीचे जो है हम उस बंदे का नाम लिख देते हैं जो कि हमारा क्रेडिटर है जिसको हमें पैसे देने हैं, और थ्री ट्वेंटी वैल्यू है तो three twenty to record the transaction of goods bought. Okay, same मैंने ऊपर की तरह लिख लिया। टेंथ ऑफ जुलाई को sold goods for cash sixty four pounds. तो इन्होंने कुछ जो है चीज़ बेची है, कुछ गुड्स बेचे हैं कैश पे सिक्सटी फोर पाउंड पे, तो हमारे पास कैश आया होगा, क्योंकि हमने जब कोई चीज़ बेची है कैश पे तो वो उसने हमें कैश दिया है, तो वो हमारे पास Debit हुआ है, इंक्रीज़ हुआ है। और जब भी सेल्स होती है तो सेल्स जब भी इंक्रीज़ होती है वो हमारी जो है Credit वाले साइड पे आती है। तो मैं यहाँ पे to record the transaction of goods sold, इस बार हमने कुछ बेचा है तो to record the transaction of goods sold. Fourteen July को फोर्टीन जुलाई को return goods to F Hurd forty six pound, forty six pounds के जो गुड्स हैं हमने उसको एफ हर्ड को रिटर्न कर दिए हैं। तो परचेज जब भी होता है वो Debit में आता है, तो परचेज रिटर्न हमारा आएगा Credit पे, ठीक है। और एफ हर्ड उसके बदले हमें पैसे वगैरह देना था, लेकिन हमने वो चीज़ Credit पे ली थी, तो वो हमारे जो हमारा खाता चल रहा था, पेंडिंग अमाउंट जो हमारी बैलेंस चल रही थी उसमें से वो डिडक्ट कर लेगा। और कितने के हमने उसको वापस दिए हैं, फोर्टी सिक्स, तो फोर्टी सिक्स मैं यहाँ पे दोनों साइड पे लिख लेता हूँ, to record of purchase return. और परचेज रिटर्न को आप रिटर्न आउटवर्ड्स भी बोल सकते हैं, बिकॉज हमारे पास से जब चीज़ जाती है, हम कोई चीज़ रिटर्न करते हैं तो वो परचेज आउटवर्ड होता है, और जो कोई कस्टमर हमें रिटर्न करता है तो वो रिटर्न इनवर्ड्स होता है, वो यानी कि सेल्स रिटर्न होता है। तो आप उसको वैसे भी लिख सकते हैं। एटीन्थ ऑफ जुलाई को bought goods on credit four fourteen pound from D Exodus. तो डी एक्सोडस नाम के बंदे से हमने Credit पे कुछ गुड्स बाय किए हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमारे पास परचेज हुआ है और डी एक्सोडस बंदे का नाम है, फोर फोर्टीन उसकी वैल्यू है, और मैं यहाँ पे to record the transaction of goods bought, ठीक है। उसके बाद ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई को, ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई को return goods to D Exodus thirty thirty one pounds. तो थर्टी वन पाउंड्स के हमने जो है गुड्स उसको रिटर्न कर दिए हैं डी एक्सोडस से, जिससे अभी हमने बाय किए थे, ठीक है। सेम एज फोर्टीन जुलाई। उसके बाद आ जाते हैं ट्वेंटी फोर्थ जुलाई को sold goods to B Squire eighty two pounds on credit. हमने कुछ सामान बेचा है बी स्क्वायर को, लेकिन Credit पे, यानी कि वो हमारा डेप्टर, उसने अभी हमें पैसे नहीं दिए हैं। तो डेप्टर वाली साइड पे मैं उसका नाम लिख लेता हूँ बी स्क्वायर, वो हमें फ्यूचर में पैसे देने वाला है। और यहाँ पे हमने सेल्स की है कितने की, एटी टू, एटी टू मैं दोनों साइड पे लिख लेता हूँ। और यहाँ पे to record the transaction of goods sold. उसके बाद आ जाते हैं ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई को paid F Hertz account by cash two seventy four pounds. हमने एफ हर्ट्ज से जो Credit पे सामान लिया हुआ था वो जो हमने उसको वापस किया था उसमें से काट पीट कर टू सेवेंटी फोर पाउंड्स बचे थे, जो कि हमने उसको कैश के ज़रिए पे कर दिए हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एफ हर्ट्स का नाम लिख लेता हूँ, बिकॉज वो हमारा क्रेडिटर था, लेकिन अब हमने उसको जब पैसे दिए तो हमारी लाइबिलिटी उस पर कम हुई है, तो हमारा अब वो एफ हर्ट डेप्टर साइड पे आ रहा है और हम जो है जो है कैश के ज़रिए उसको पैसे दिए हैं, तो हमारे पास से कैश कम हो जाएगा। और ये वैल्यू है two seventy four. To record the transaction of ठीक है, मैंने सिंपल लिख दिया to record the transaction of creditor, यानी कि हमने उसको पैसे पे किए हैं, उसकी ट्रांजेक्शन हमने रिकॉर्ड की है। उसके बाद थर्टी फाइव जुलाई जो कि हमारी आखिरी ट्रांजेक्शन है, B square paid us his account in cash eighty two pounds. तो बी स्क्वायर ने हमें एटी टू पाउंड्स कैश के ज़रिए पे कर दिए हैं, तो कैश हमारा Debit होगा, बी स्क्वायर हमारा Credit होगा। To record the transaction of debtor, ऊपर हमारा क्रेडिटर था, यहाँ पे हमने डेप्टर ने हमें पैसे दिए हैं, तो यहाँ पे to record the transaction of debtor. तो बेसिकली ये था हमारा सवाल टू 3.3। होपफुली आपको क्वेश्चन समझ आ गया होगा। ये था हमारे क्वेश्चन का ओवरव्यू। अगर आपको कहीं कुछ स्टॉप करना है तो आप देख सकते हैं। तो मिलते हैं अब अगली वीडियो में, जो कि हमारा 3.5 या 4 होगा आई गेस। वो भी मेरे ख्याल से इसी तरीके का सवाल है जिसमें हमें general entries करनी है, वो भी हम इसी मेथड को फॉलो करते हुए करेंगे। अगर आपको इसके मुतल्लिक कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपको जितना जल्दी हो सके उसका रिप्लाई कर दूंगा। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट कर दें ताकि जब वो वीडियो है उसका notification आपको आ जाए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।